अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं मोहम्मद वकास हूं, आपका केमिस्ट्री टीचर, और ये है आपका चैनल MWS Chemistry। दूसरा कॉन्सेप्ट है हमारा, yes, lecture number 2 acid base equilibria. इसमें दूसरा ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट। अच्छा, इसको lowry bronsted भी हम लिख लेते हैं। मैंने ब्रॉन्स्टेड लोरी इसलिए लिखा है क्योंकि आरहीनियस स्टार्ट होता है ए से, और ब्रॉन्स्टेड अगर मैं बी पहले लिखता हूं तो B A B and then हमारा जो लिविस कॉन्सेप्ट है उसमें एल आ जाएगा। तो इस तरह हमें तरतीब से याद रखना आसान हो जाएगा क्योंकि पहले कॉन्सेप्ट कौन सा, क्योंकि अक्सर हमें इसकी जो तरतीब है वो भूल जाती और हम पेपर में भी भूल जाते हैं। वैसे तो बहुत आसान है ये। अब ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट क्या करता है, वो कहता है ये दो साइंटिस्ट हैं, ब्रॉन्स्टेड और लोरी, ठीक है जी। इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया, साइमल्टेनियसली दिया था इन्होंने इकट्ठे ही, ठीक है जी। तो ये कॉन्सेप्ट के मुताबिक एसिड क्या चीज़ है, इनके मुताबिक दो स्पीशीज़, दो species which can which can donate donate proton। यहां पे इन्होंने H plus की बात नहीं की, यहां पे उसने इसको प्रोटॉन का है, जो चीज प्रोटॉन देती। वैसे अगर in term of Arrhenius concept वापस जाया जाए तो H positive तो प्रोटॉन ही था, लेकिन वहां पे था सिर्फ एक्वस मीडियम। तो यहां पे इन्होंने क्या चेंज किया, अदर देन एक्वस मीडियम भी कर दिया कि कहीं भी जो चीज प्रोटॉन दे सकती हो किसी भी दूसरी चीज को, वो भले एक्वस मीडियम हो नॉन एक्वस हो, it doesn't matter, हम उसको क्या बोलेंगे, एसिड बोलेंगे, ठीक है जी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। आ, इनको हम एसिड बोलेंगे which can donate proton. तो ये बात इस पॉइंट पे आपने फोकस रहना है, यानी ये प्रोटॉन डोनर होती हैं, acids are yes proton donor. अब इसके साथ ही मैं बेस की भी डेफिनेशन लिख देता हूं। बेस, इनके मुताबिक बेस क्या चीज है, दो species, those species which can which can accept। अब यहां पे ये नहीं उन्होंने कहा कि एक्वस मीडियम में OH नेगेटिव से, नो, इन्होंने कहा जो एक्सेप्ट कर सके, which can accept ji proton. तो हम कह सकते हैं ये प्रोटॉन एक्सेप्टर हैं, exactly these are proton acceptors. तो प्रोटॉन एक्सेप्टर जो होते हैं वो हमारे पास क्या कहलाते हैं, बेस, और डोनर जो होते हैं हम उनको एसिड्स बोलते हैं। तो अगेन बात किसकी है फिर से, प्रोटॉन की। यहां पे हमने कहा था डोनेट ये देते हैं, एसिड्स होते हैं, और ये क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं। So that's the main difference. यहाँ पे और भी काफी बातें होंगी तो हम थोड़ी थोड़ी करके इसको साथ साथ सीखते जाते हैं। लाइक हम एक बहुत सिंपल एग्जांपल लेते हैं। मैं यहाँ पर लेता हूँ HCl, ठीक है, प्लस में NaOH, NaOH। अब होगा क्या, चलो मैं और इसको आसान कर देता हूँ ताकि आपकी आसानी के लिए ये और ज़्यादा सिंपल हो जाए। देखो चलो पा, पानी यहाँ से ये शुरू कर लेते हैं। तो भाई आप यहाँ पे देखो ना, तो जो पानी है ना इसने प्रोटॉन एक्सेप्ट करना है, तो ये बेस है according to Bronsted Lowry concept, ठीक है जी। और ये हमारे पास चूंकि प्रोटॉन दे, देने वाली चीज़ है, प्रोटॉन डोनर स्पीशी है, that is why हम इसको एसिड बोलेंगे। लाइक इसने अपना ये जो H प्लस है ये वाला, ये पानी को दे देना है, है ना, ऐसे। तो हम इसको लिखेंगे H three O positive and plus में सी एल नेगेटिव। तो चूंकि चूंकि इसने अपना प्रोटॉन दिया, जिसको दिया, जिसने एक्सेप्ट किया वो बेस हो गई, और जिसने दिया, जिस स्पीशी ने, वो एसिड हो गई। Simple is that. और एक एग्जांपल ले लेते हैं, यानी यहाँ पे पानी जो है वो बेस का रोल प्ले कर रही है। अब मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ, लाइक मैं मैं यहाँ पे आ, यस मैं यहाँ पे ले लेता हूँ अमोनिया, इधर चलो अमोनिया लिख लेता हूँ, बेस के नीचे बेस आ जाएगा, और इधर मैं लिख लेता हूँ वाटर, ठीक है जी। अब क्या होगा, अब ना यहाँ पे बेसिकली पानी के पास प्रोटॉन देने की टेंडेंसी ज़्यादा है, हालांकि प्रोटॉन इसके पास भी है, लेकिन वाटर के पास प्रोटॉन देने की टेंडेंसी ज़्यादा है, तो यहाँ पे एसिड होगा और अमोनिया यहाँ पे बेस होगी, तो यहाँ बनेगा अमोनियम आयन और प्लस में ओ एच नेगेटिव आयन। तो ये हमारी हुई यहाँ पे एसिड because इसने प्रोटॉन दिया है, और ये हमारी हुई क्या बेस क्योंकि इसने प्रोटॉन एक्सेप्ट किया है। यहाँ तक मेरा यकीन है कि आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी, ठीक है जी। तो ये था हमारे पास सिंपल सा पहले एग्जाम्पल के साथ। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखो आ, अच्छा इसमें एक और चीज़ देखें आप, अमोनिया जो कि हम पीछे कॉन्सेप्ट में कह के आए थे आर्हीनियस में कि ये प्रोटॉन कहाँ से देगी, सॉरी ओ एच इसमें नहीं है, सॉरी ये बेस होती है, इसमें चूंकि ओ एच नहीं है तो फिर ये आर्हीनियस की बेस कैसे हुई, एक्चुअल में तो बेस है। तो अब हमें Bronsted Lowry concept से क्लियर होता है कि चूंकि ये प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकती है तो that is why हम इसको बेस बोल सकते हैं, ठीक है, अकॉर्डिंग टू this concept. अच्छा मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ, लाइक मैं कहता हूँ यहाँ पे हमारे पास है कोई भी एसिड। पहले मैं ना आपको कॉन्जुगेट एसिड और बेसिस की थोड़ी सी समझा देता हूँ। देखो चलो इसको पानी के अंदर ले लेते हैं, कोई भी एसिड हो सकता है प्लस में वाटर। तो जब ये आपस में Acid base वाला रिएक्शन होगा यहाँ पे, तो ये बनेगा H three O positive and plus में ए नेगेटिव। अब ये हुआ हमारा एसिड और ये हुआ बेस। इसको एसिड इसलिए बोला because इसने प्रोटॉन दिया है, किसको, पानी को, पानी ने लिया तो उसको बेस बोल दिया। अब ये जो एसिड से नई चीज बनती है ना ये वाली, इसको हम कहते हैं कॉन्जुगेट बेस। कॉन्जुगेट बेस, ये अब आपने नई बात याद रखनी है। Bronsted Lowry concept में हम जो स्ट्रेंथ ऑफ एसिड होती है ना उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं, यानी ये हमें स्ट्रेंथ ऑफ एसिड्स के बारे में भी काफ़ी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, because हम उसके कॉन्जुगेट बेस को चेक करते हैं। अगर ये कॉन्जुगेट बेस वीक है तो इसका मतलब होता है कि हमारा एसिड स्ट्रॉन्ग है, जो कि प्रीवियस कॉन्सेप्ट में हम नहीं देख पाए थे। अच्छा, अब जैसे ये वाटर है, वाटर बेस थी, बेस का जो पेयर होता है इसको हम कॉन्जुगेट एसिड कहते हैं। अब ये बात आपने याद रखनी है, और मैं आपको एक और सिंपल इसका तरीका बता देता हूँ, आपको कैसे याद रहेगा।
जो इधर वाली साइड है ना, जब रिएक्शन हो जाएगा Acid base का, तो ये जो पॉजिटिव वाली चीज़ होती है हमेशा कॉन्जुगेट एसिड होती है, क्योंकि अगेन अगर हम एच थ्री ओ पॉजिटिव को देखें, इसके पास अब एक्स्ट्रा प्रोटॉन है, अब ये प्रोटॉन दे सकता है, मजीद ये ले नहीं सकता, that is why हम इसको एसिड बोलेंगे। और इसके पास अब प्रोटॉन मजीद नहीं है, ये ले सकती है प्रोटॉन, that is why ये बेस हो गई। लेकिन आप इसको यूं बताओगे एसिड का जो पेयर होता है ना, that is conjugate base, और बेस का जो पेयर होता है वो कॉन्जुगेट एसिड होता है, अंडरस्टैंड। और अब देख लो आप, हमारे पास ऐसी स्पीशीज भी हैं जो एम्फोटेरिक के तौर पे एक्ट करती हैं। जैसे यहाँ पे आप पानी को देखो, पानी एसिड के तौर पे भी एक्ट कर रहा है और पानी बेस के तौर पे भी। तो ऐसी स्पीशीज जो दोनों तरह एक्ट करती हैं उनको हम एम्फोटेरिक फिर बोल देते हैं, एम्फोटेरिक, ठीक है जी। Act as acts as acid as well as base, तो हम उनको क्या बोलेंगे? यस, हम उनको बोलेंगे एम्फोटेरिक। अब यहां पे मैं आपको एक बात क्लियर कह दूं कि जो सारी बेसेस हैं ना ब्रॉन्स्टेड लोरी, वो आर्हीनियस की बेसेस नहीं है, और जो सारी एसिड्स हैं ब्रॉन्स्टेड लोरी वाली, वो सारी आर्हीनियस की एसिड्स भी नहीं है। एग्जाम्पल देता हूं कैसे, देखो बड़ा ही मैंने इंटरेस्टिंग यहाँ पे पॉइंट उठाया। मैं, मैं मसलन कहता हूं आपको, हमारे पास है कार्बोनेट आयन सी ओ थ्री माइनस टू, ठीक है। अब ये, आ, जो है ना, इसके पास कोई ओ एच नेगेटिव नहीं है, सो अकॉर्डिंग टू आर्हीनियस कॉन्सेप्ट ये कोई बेस भी नहीं है, लेकिन आपको पता है ये एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकती है। लाइक अगर मैं इसको वाटर के अंदर डाल दूं कार्बोनेट आयन को, तो फिर क्या होगा, ये कार्बोनेट आयन पानी से, पानी से एक एसिड एक्सेप्ट, एक प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लेंगे, बल्कि एक नहीं दो कर सकते हैं, ठीक है। पहले मैं एक ही करवा लेता हूँ यहाँ से, बाई कार्बोनेट और प्लस में क्या बनेगा, ओ एच नेगेटिव। तो इस लिहाज से ये क्या हुई, बेस हुई, लेकिन ब्रॉन्स्टेड लोरी कॉन्सेप्ट में ही बेस है क्योंकि इसने प्रोटॉन एक्सेप्ट किया और पानी एसिड हुआ, लेकिन आर्हीनियस कॉन्सेप्ट में ये बेस नहीं थी। क्यों? क्योंकि इसके पास ओ एच नेगेटिव नहीं थी, ठीक है जी। एक, एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये एनायन जो है वो बेस के तौर पे एक्ट करता है, तो कैटायन जो होते हैं वो एसिड के तौर पे एक्ट कर सकते हैं। Cations can be act like acid. Like यहाँ पे ये जो अमोनियम आयन है, इसको अगर यहाँ पे मैं लिखूँ दोबारा, ये अमोनियम आयन और इसमें हाइड्रोक्सिल आयन हो, ठीक है, तो क्या होगा, ये अमोनियम आयन अपना प्रोटॉन दे सकता है किसको, ओ एच नेगेटिव। तो यहाँ पे ये हुई बेस, जिसपे नेगेटिव चार्ज है वो बेस होगी, और जिसपे पॉजिटिव चार्ज है वो एसिड होगी। और यहाँ पे अगेन बनेगा वाटर एंड अमोनिया। अब देखो एसिड का जो पेयर बना है, है ना, ये एसिड हमारे पास, इसका ये जो पेयर बना है ये बेस है, जिसको हमने कॉन्जुगेट बेस कहा था, कॉन्जुगेट। और जो बेस का पेयर बना है वो एसिड बना है, यानी कॉन्जुगेट एसिड, है ना। तो ये बात भी बड़ी सिंपल है।
ना आप इजीली समझ सकते हो, है ना, कोई इसमें ऐसा कोई मुश्किल बात नहीं जो समझना है। अब यहाँ पे एक और भी चीज़ है, लाइक कुछ हमारे पास एसिड्स हैं, मैं, मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको। सपोज करो हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड है एच टू एस ओ फोर। अब ये ये आयोनाइज होता है ना तो ये बनता है एच पॉजिटिव प्लस में एच एस ओ फोर नेगेटिव। ये जो एच एस ओ फोर नेगेटिव है ना, ये बेस के तौर पे एक्ट करेगी। क्या करेगी ये? बेस के तौर पे एक्ट करेगी। अ, और भी हैं, लाइक अगर हम आ, कोई भी कार्बोनेट ले लें, है ना, कार्बोनिक एसिड ले लो अगर आप एच टू सी ओ थ्री, इसमें भी क्या होगा, ये अगर एक एच पॉजिटिव निकल जाता है यहाँ से और एक एच, तो ये बाई कार्बोनेट, तो ये भी किसके तौर पे एक्ट करेगा? ऑफ कोर्स बेस के तौर पे। यानी इस कॉन्सेप्ट में हम जो आयंस हैं, है ना, उनको भी देख सकते हैं एज एन एसिड और बेसिस। और अमोनिया वाला मसला भी हल हो गया कि अमोनिया बेस नहीं थी, और बहुत सारे और भी लाइक एसिड्स मैं आपको। तो स्टूडेंट्स ये था हमारे पास acid base concept according to Bronsted Lowry. लेकिन यहाँ पे ना कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ, जिसकी वजह से हम इसे नेक्स्ट लिविस कॉन्सेप्ट को स्टडी करेंगे। वो क्या है? आ, पहली तो ये प्रॉब्लम है, बड़ी इंपॉर्टेंट है ये बात कि सी ओ टू, अगर मैं सी ओ टू की बात करूँ, कार्बन डाइऑक्साइड की, अब ये प्रोटॉन डोनर नहीं है, this is not proton donor. तो अगर ये प्रोटॉन डोनर नहीं है तो फिर ये एसिड भी नहीं है according to Bronsted Lowry concept, लेकिन still carbon dioxide is acid, तो इसका क्वेश्चन मार्क हमारे लिए। SO two, sulphur dioxide, sulphur trioxide, these are acids actually, लेकिन Bronsted Lowry concept के मुताबिक चूंकि ये प्रोटॉन डोनर नहीं है, है ना, तो चूंकि ये प्रोटॉन डोनर नहीं है, इनके पास देने के लिए एच प्लस प्रोटॉन ही नहीं है, प्रोटॉन नहीं दे सकती, दैट इज वाई ये एसिड्स भी नहीं हुई according to Bronsted Lowry concept, है ना। तो लिहाजा यहाँ पे क्वेश्चन पैदा हो गया कि फिर इनको कैसे जस्टिफाई करें कि ये एसिड्स कैसे हैं, मतलब हमें नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे फिर जाना होगा। ठीक है जी, यहाँ तक मेरे ख्याल में आपको समझ आई कोई। इसी तरह कुछ चीज़ें और भी हैं, लाइक क्लासिफिकेशन जो एसिड और बेसिस की है वो अभी प्रॉपरली उस तरह से नहीं हम कर पाए जिसको बहुत बेहतर अंदाज से लिविस ने किया था। तो लिविस की क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है एसिड और बेसिस को लेके। तो नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट भी लिविस एसिड और बेसिस होगा। आ, तो अभी फ़िलहाल के लिए ये इतना ही था, और उसमें छोटी मोटी limitations भी मैंने डिस्कस की और वो बातें बताई जो आर्हीनियस के कॉन्सेप्ट में हमारे पास मतलब अनकवर्ड थी, जैसे कि हमारे पास ये जो है इसको हम बेस नहीं बता पाए थे आर्हीनियस कॉन्सेप्ट में, यहाँ पे बता पा रहे हैं, और बहुत सारी चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ आई होगी। इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें। Thank you.